नमस्कार, थर्टी मिनट्स जीएस में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है और ये है क्विक रिवीजन सीरीज। तो आज हम बात करेंगे प्रमुख राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय दिवसों के बारे में। इससे एक क्वेश्चन आता है UP triple C triple S C PET में और इसके अलावा पीसीएस में भी इससे दो से तीन क्वेश्चन मिल जाते हैं, तो आप एक बार देख के ज़रूर जाना चाहिए। इस पर ट्रिक चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस पर ट्रिक भी हम जल्द लाने वाले हैं। तो जनवरी में आने वाले दिवसों की बात करते हैं तो 4 जनवरी को मनाया जाता है विश्व ब्रेल दिवस। 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस कई बार आया है और 10 जनवरी विश्व हिंदी दिवस और 12 जनवरी 12 जनवरी क्यों इम्पोर्टेंट है? इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि यह है राष्ट्रीय युवा दिवस। किसके जन्मदिन पर मनाया जाता है? स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर। इसके बाद 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है और 25 जनवरी राष्ट्रीय मतदाता दिवस और 26 जनवरी गणतंत्र दिवस। बात होगी आगे फरवरी की, तो फरवरी में मुख्यतः तीन हैं और सबसे इम्पोर्टेंट है 2 फरवरी। 2 फरवरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है क्योंकि इस दिन मनाया जाता है विश्व आर्द्रभूमि यानी कि wetland day, world wetland day. 21 फरवरी अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस और 28 फरवरी फिर से इम्पोर्टेंट राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। इसके बाद मार्च पर आते हैं। मार्च काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है एग्जाम के लिहाज से क्योंकि मार्च में बहुत कुछ होता है जो पूछा जाता है। जैसे 3 मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस इम्पोर्टेंट, 8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस इम्पोर्टेंट, 15 मार्च विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, 20 मार्च विश्व प्रसन्नता दिवस, 21 मार्च अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस, 21 मार्च विश्व कविता दिवस और 22 मार्च इम्पोर्टेंट विश्व जल दिवस, 24 मार्च विश्व तपेदिक दिवस यानी कि टीबी दिवस। अप्रैल की बात करें तो 7 अप्रैल को मनाया जाता है, इम्पोर्टेंट है विश्व स्वास्थ्य दिवस और 22 अप्रैल कुछ याद रखना ना रखना, 22 अप्रैल याद रखना विश्व पृथ्वी दिवस, 25 अप्रैल विश्व मलेरिया दिवस। इसके बाद 26 अप्रैल बहुत बार पूछा गया है विश्व बौद्धिक संपदा दिवस। 1 मई कई बार पूछा अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस होता है। 3 मई विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, 8 मई विश्व रेड क्रॉस दिवस और 22 मई अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस और 31 मई विश्व तंबाकू निषेध दिवस। तो अगर पूछें तो मई, मार्च और मई से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही ज़्यादा। तो 1 मई आपको पता है अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस, 3 मई से भी क्वेश्चन आते हैं तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस और 8 मई जरूर याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है विश्व रेड क्रॉस दिवस, 22 मई अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, 31 मई विश्व तंबाकू निषेध दिवस।
अब जून की बात कर लेते हैं तो पाँच जून कई बार सुना होगा, विश्व पर्यावरण दिवस इंपॉर्टेंट। सात जून विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, बारह जून विश्व बाल श्रम निषेध दिवस और बीस जून विश्व शरणार्थी दिवस। एक जून से भी क्वेश्चन आते हैं पेट लेवल में। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस उनतीस जून इस बार लग रहा है मुझे पेट 2022 में पूछा जाएगा। उनतीस जून राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस जो कि है पीसी महाल महालनोबिस के जन्मदिन पर। ये कौन थे ये आप हमको बताएं। जुलाई की बात करें तो एक जुलाई को मनाया जाता है चिकित्सा दिवस, डॉक्टर विधान चंद्र राय का जन्मदिन है। और 11 जुलाई विश्व जनसंख्या दिवस। और इस बार क्वेश्चन आएगा पेट में ही। अब कहोगे दो क्वेश्चन कैसे कह दिए, तो भाई शिफ्ट चार हैं। तो 29 जुलाई को विश्व बाघ दिवस, ठीक। 12 अगस्त को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। 15 अगस्त नहीं बताऊंगा क्या मनाया जाता है, बहुत कठिन है, मुझे नहीं आता। 29 अगस्त की बात करें तो राष्ट्रीय खेल दिवस मेजर ध्यानचंद के जन्मदिन पर, तो ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है उनतीस अगस्त। उनतीस जुलाई विश्व बाघ दिवस, उनतीस अगस्त राष्ट्रीय खेल दिवस ध्यानचंद के जन्मदिन पर। इसके बाद आते हैं सितंबर में, तो 5 सितंबर को शिक्षक दिवस डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्मदिन। 7 सितंबर नीले आसमान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु दिवस, 8 सितंबर अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस और 14 सितंबर हिंदी दिवस। इंपॉर्टेंट है हिंदी दिवस 15 सितंबर, अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस और 16 सितंबर। अगर पर्यावरण यानी कि इन्वायरमेंट इकोलॉजी की बात करें तो उस दृष्टि से 16 सितंबर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो 16 सितंबर है इम्पोर्टेंट जो है ओजोन परत के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, 21 सितंबर अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस, 27 सितंबर विश्व पर्यटन दिवस। इसके बाद आगे बात करते हैं अक्टूबर की, तो 2 अक्टूबर को मनाए जाते महात्मा गांधी जयंती, 2 अक्टूबर को ही अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, 5 अक्टूबर विश्व शिक्षक दिवस, ठीक है, 5 अक्टूबर विश्व शिक्षक दिवस और 11 अक्टूबर अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, 16 अक्टूबर इंपॉर्टेंट विश्व खाद्य दिवस और 24 अक्टूबर तो भूलोगे ही नहीं क्योंकि है संयुक्त राष्ट्र दिवस। तो ये बताएंगे कमेंट सेक्शन में कि संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी। और इसके बाद बात करते हैं 31 अक्टूबर। 31 अक्टूबर भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्योंकि इस दिन है राष्ट्रीय एकता दिवस, सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन, तो 31 अक्टूबर आपको याद रहना चाहिए। तो 2 अक्टूबर महात्मा गांधी और 31 अक्टूबर सरदार पटेल, ठीक है। नवंबर, 14 नवंबर को बाल दिवस, 26 नवंबर राष्ट्रीय विधि दिवस, इसी दिन भारत का संविधान स्वीकार किया गया था, तो 26 नवंबर बहुत इंपॉर्टेंट।
अब आ जा आ जाते हैं दिसंबर की ओर। तो दिसंबर में एक दिसंबर विश्व एड्स दिवस कई बार सुना होगा आपने, दो दिसंबर अंतर्राष्ट्रीय दासता उन्मूलन दिवस और नौ दिसंबर अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार निरोध नहीं निरोध दिवस, दस दिसंबर अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस इंपॉर्टेंट, और ग्यारह दिसंबर ग्यारह दिसंबर को होता है अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस, चौदह दिसंबर राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, तेईस दिसंबर इम्पॉर्टेंट है। क्यों इम्पॉर्टेंट है? क्योंकि चौधरी चरण सिंह जी का जन्मदिन है, तो इसको बोलते हैं किसान दिवस। और 25 दिसंबर राष्ट्रीय सुशासन दिवस। अभी भी इसमें विश्व नौसेना, वायुसेना, जल सेना दिवस रह गए हैं, जो हम जब 1500 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाने वाले हैं उसमें कंप्लीट कराएंगे, यहाँ पर वो कंप्लीट नहीं है। तो आप निश्चिंत रहिए, ऐसा नहीं होगा कि टाइम पास किया जाए कि आपको ये पढ़ा दी पीडीएफ की बस बस बस, नहीं, पूरा सिलेबस हम कवर करके देंगे आपको और उससे ही आएगा। ठीक है, अब आगे बात करते हैं यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल भारतीय सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक स्थल और सन के साथ। तो इसमें क्या इंपॉर्टेंट होता है, एक विशेष स्थल या फिर यूपी के स्थल या फिर स्टार्टिंग का सन। तो पूछ लेगा यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल भारत में, उत्तर प्रदेश में ताजमहल। तो ताजमहल और आगरा का किला दोनों यूपी में हैं, आपको पता है, और सन याद रख लेना, इनमें उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को की सूची में शामिल किए गए थे। इसके साथ साथ अजंता एलोरा की गुफाएं, ये भी उन्नीस सौ तिरासी में शामिल की गई थी। तो हमने कैसे याद रखा है, हमने कहा है ताजमहल आगरा का किला पास पास है और अजंता एलोरा का नाम एक साथ लेते हैं, तो दोनों उन्नीस सौ तिरासी में जब कपिल देव वर्ल्ड कप लाए थे तब से याद है। इसके बाद आगे बात करते हैं कोणार्क के सूर्य मंदिर, और इससे तुम्हें याद भी हो जाएगा कि कहाँ क्या है। जैसे आगरा किला यूपी और एलोरा गुफाएं महाराष्ट्र, अजंता गुफाएं महाराष्ट्र, कोणार्क के सूर्य मंदिर उड़ीसा, उन्नीस सौ चौरासी में इनको विश्व, यूनेस्को ने विश्व विरासत स्थल में रखा। इसके बाद महाबलीपुरम जो कि तमिलनाडु में स्थित है उन्नीस सौ चौरासी, और केवला देव राष्ट्रीय उद्यान, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है, तो राजस्थान में है, उन्नीस सौ पचासी में इसको दर्जा मिला। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य असम, ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, ऐसे टाइम पास करके मत जाइए। उन्नीस सौ पचासी पूछ के कि कौन सा अभ्यारण्य कहाँ स्थित है और सन के साथ है कि यूनेस्को ने उनको कब दर्जा दिया, तो ये भी याद रख लेंगे, सन भी याद रख लेंगे, और सन याद भले ही ना हो तो प्लेस याद रख लेंगे। जैसे काजीरंगा है तो काजीरंगा असम में है, उन्नीस सौ पचासी में दर्जा मिला। खजुराहो समूह खजुराहो के मंदिर एमपी उन्नीस सौ छियासी में इसको दर्जा मिलता है। गोवा की चर्च एवं कॉन्वेंट गोवा में स्थित है, उन्नीस सौ छियासी में दर्जा मिलता है। हम्पी यानी कि कर्नाटक में तो उन्नीस सौ छियासी में, और फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी यूपी में उन्नीस सौ छियासी में दर्जा मिलता है। सुंदरबन पश्चिम बंगाल में है तो उन्नीस सौ सत्तासी, एलिफेंटा गुफाएं महाराष्ट्र में उन्नीस सौ सत्तासी।
और पट्टादकल के स्मारकों का समूह इंपॉर्टेंट है, कर्नाटक में स्थित है उन्नीस सौ सत्तासी में। इसके बाद बात करते हैं महान चोल मंदिरों की। तो महान चोल मंदिर तमिलनाडु में स्थित हैं, उन्नीस सौ सत्तासी और 2004 में दर्जा मिलता है। नंदा देवी एवं फूलों की घाटी उत्तराखंड में है, उन्नीस सौ अट्ठासी और 2005 में इनको दर्जा मिलता है। इसके बाद सांची के स्तूप पे क्वेश्चन आया है तो ये भी एमपी में स्थित है, उन्नीस सौ नवासी में दर्जा मिलता है। कुतुब मीनार बार बार सुना होगा, दिल्ली उन्नीस सौ तिरानवे। हुमायूं का मकबरा क्वेश्चन आ जाता है हिस्ट्री में, तो उन्नीस सौ तिरानवे में इनको बना नहीं, यूनेस्को ने दर्जा मिला। नहीं कहोगे हुमायूं तो वो सोलह सौ का और ये सब क्या हो रहा है, ये दर्जा मिला यूनेस्को के द्वारा। इसके बाद भारत की पर्वतीय रेल, सबसे ज़्यादा भारत की पर्वतीय rail, Darjeeling railway, Nilgiri railway, कालका शिमला रेलवे, ये तीनों नाम याद रखने हैं। दार्जिलिंग रेलवे, नीलगिरी रेलवे और कालका शिमला रेलवे। ये इस दार्जिलिंग वाली पश्चिम बंगाल में, ये दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में है, नीलगिरी तमिलनाडु में है और कालका शिमला हिमाचल प्रदेश में। इनको दर्जा मिलता है उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार आठ में। और लाल किला परिसर दिल्ली, इसको दो हज़ार सात में दर्जा मिलता है। और महाबोधि मंदिर परिसर बोध गया में स्थित है, इसको बिहार में, और दो हज़ार दो में इसके यूनेस्को का दर्जा मिलता है। इसके बाद बात करते हैं आगे, तो भीमबेटका पाषाण आश्रय, भीमबेटका की गुफाएँ पूछ लेता है, तो भीमबेटका एमपी में स्थित है, दो हज़ार तीन में इसको दर्जा मिलता है। और छत्र में छत्रपति शिवाजी टर्मिनल, जिसका पहला नाम, पुराना नाम क्या था, विक्टोरिया टर्मिनल, ये महाराष्ट्र में है, दो हज़ार चार में इसको दर्जा मिलता है। और इम्पोर्टेंट ये, ये आप भूल जाते हैं, चंपा पावागढ़ पुरातत्व पार्क तो गुजरात में है और दो हज़ार चार में इसको दर्जा मिलता है। हम भूल जाते हैं ऐसे, हमें जूनागढ़ याद रहता है। और चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व पार्क, तो गढ़ कोई भी हो तो या तो राजस्थान में होता है या गुजरात, तो हमने चंपानेर और पावागढ़ को गुजरात से याद कर रखा है दो हज़ार चार। जंतर मंतर जयपुर आपने कई बार सुना होगा, राजस्थान में स्थित, दो हज़ार दस में दर्जा मिला। इसके बाद बात करें पश्चिमी घाट की, तो केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गोवा एवं गुजरात में ये है। पश्चिमी घाट माने जो भारत का मैप होता है, इसमें एक तरफ है पूर्वी घाट और एक तरफ है पश्चिमी घाट। तो पश्चिमी घाट में जो है उनमें कौन कौन है, कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, गोवा, तमिलनाडु और गुजरात। इसको यूनेस्को ने इम्पोर्टेंट है, सन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो दो हज़ार बारह में यूनेस्को ने दर्जा दिया। दो हज़ार बारह याद रखना, दो हज़ार बारह पश्चिमी घाट के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे बात करते हैं राजस्थान के पर्वतीय किले, इन्हें भी यूनेस्को ने दर्जा दिया। तो सबसे पहले कि किले पूछ लिए जाते हैं कि कहाँ स्थित हैं। सन सारे दो हज़ार तेरह हैं। राजस्थान के पर्वतीय किलों को दो हज़ार तेरह में यूनेस्को ने दर्जा दिया था। सबसे पहले देख लेते हैं गागरोन किला, ये झालावाड़ में स्थित है। चित्तौड़गढ़ तो चित्तौड़गढ़ में ही स्थित होगा। आमेर का किला पूछ लेते हैं, इंपॉर्टेंट जयपुर में है। और कुंभलगढ़, कुंभलगढ़ राजसमंद में, जैसलमेर का जैसलमेर, रणथंभौर का किला सवाई माधोपुर में स्थित है।
तो जैसलमेर जैसलमेर में स्थित होगा, चित्तौड़गढ़ का किला चित्तौड़गढ़ में स्थित होगा, गागरोन का किला याद रख लीजिए, गागरोन का किला झालावाड़ में स्थित है, आमेर का किला जयपुर में स्थित है, कुंभलगढ़ राजसमंद में स्थित है और रणथंभौर सवाई माधोपुर में स्थित है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान संरक्षण केंद्र, ये है हिमाचल प्रदेश में, 2014 में इसको दर्जा मिला। और रानी की वाव इम्पॉर्टेंट, और मैं तो कहूँगा most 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 important Rani ki Vav जो पाटन गुजरात में स्थित है, 2014 में इसको दर्जा मिला। और कुछ आए ना आए चंडीगढ़ वाला क्वेश्चन एक हमें उम्मीद लगती है, the architectural work of Le Corbusier and outstanding contribution to the modern movement, ये स्थित है चंडीगढ़ में और 2016 में दर्जा मिला। ये पूछ लेगा the architectural work of Le Corbusier कहाँ स्थित है? चंडीगढ़ में। दर्जा कब मिला? 2016 में। और आगे बढ़ते हैं इसी में, तो नालंदा महाविहार के धरोहर स्थल की बात करें तो बिहार में स्थित है, 2016 में दर्जा मिला। और कंचनजंगा सिक्किम, इसका सन याद रख लेना इंपॉर्टेंट। और ये भी याद रख लेना कि कंचनजंगा राष्ट्रीय पार्क स्थित कहाँ है, तो सिक्किम में है। तो कंचन हमने ऐसे याद रखा है कि कंचन मतलब होता है सोना और सिक्किम मतलब भी सिक्के से याद रखा है, तो सोने का सिक्का, तो कंचनजंगा सिक्किम में स्थित, 2016 में इसको दर्जा मिला। इसके बाद अहमद अहमदाबाद सिटी को ही दर्जा दे दिया, पूरी सिटी को, तो अहमदाबाद गुजरात में स्थित है, 2017 में दर्जा मिलता है। और मुंबई के विक्टोरियन गोथिक और आर्ट डेको एनसेम्बल्स को महाराष्ट्र में स्थित है, 2018 में दर्जा मिला। इसके बाद अहमदाबाद के अलावा आगे किन किन शहरों को दर्जा मिलता है ये देख लेते हैं। तो इसमें बात करते हैं जयपुर शहर को भी, जयपुर राजस्थान है, 2019 में दर्जा मिलता है। और धौलावीरा एक हड़प्पन स्थल है, ये कहाँ स्थित है, ये आपकी हिस्ट्री भी होगी। जैसे हमने पहले बताया था कि स्टैटिक भी पूछेंगे तो करंट से, तो धौलावीरा जो एक हड़प्पा स्थल है गुजरात में स्थित है, 2021 में इसको दर्जा यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है। और रुद्रेश्वर मंदिर इंपॉर्टेंट, जिसको बोलते हैं रामप्पा मंदिर, तेलंगाना में स्थित है, इसको 2021 में दर्जा मिला। तो रिसेंट याद रखेंगे, जयपुर, जयपुर शहर 2019, धौलावीरा और रुद्रेश्वर मंदिर 2021। हम बात कर लेते हैं भारत के प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान और उनके स्थापना वर्षों के बारे में। तो 1985 में पूर्वी क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र कोलकाता की स्थापना होती है और 1985 में ही उत्तर मध्य क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र प्रयागराज की स्थापना होती है। इसके बाद 1945 में भारतीय मानव विज्ञान सर्वेक्षण की स्थापना होती है और राष्ट्रीय पुस्तकालय कोलकाता की स्थापना 1948 में होती है। संगीत नाटक अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ बावन में होती है और उद्घाटन उन्नीस सौ तिरपन में होता है।
इसके बाद बात करते हैं ललित कला एकेडमी, तो उन्नीस सौ चौवन में स्थापना होती है। भारतीय नाट्य विद्यालय उन्नीस सौ उनसठ में स्थापना, और ये क्वेश्चन कई बार आया है अठारह सौ इकसठ वाला। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, एशियाई एशियाटिक सोसाइटी सत्रह सौ चौरासी और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र उन्नीस सौ सत्तासी, भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार अठारह सौ इक्यानवे, केंद्रीय सचिवालय पुस्तकालय इसकी अठारह सौ इक्यानवे। और एक क्वेश्चन जो आप बताएंगे कि कौन सा, इलाहाबाद, इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई, ये भी क्वेश्चन आप आंसर हमको बताएंगे, ये भी इम्पोर्टेंट है इसलिए। तो इस तरह से यहाँ पर ये वाला वीडियो कंप्लीट होता है। एक वीडियो और आएगा, उसके दो वीडियो और आएंगे, उसके बाद विविध ये ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद ज्योग्राफी और उससे संबंधित जो विविध है वो ज्योग्राफी में ही है, लेकिन हम विविध की तरह उसको कंप्लीट करेंगे, यानी कि मिसलेनियस की तरह। और इस मतलब तीस तारीख से पहले सब कुछ ख़त्म, फिर करंट अफेयर्स और डेली डेली क्वेश्चंस आएंगे, यानी कि पंद्रह सौ क्वेश्चन और करंट अफेयर्स। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।